अलो गाईज आप सभी का मेरे इस यूटीब चैनल में एक बार फिक स्वागत हैं इस्टोडेंट्स आज मैं हाई स्कूल का प्रोज सेक्षन का चेप्टर नमबर 6 जो प्रोज का सबसे अंतिम चेप्टर है और इंडियन म्यूजिक इस्टोरीज एंड एन अपडोर्ट्स को ल लाइन बाइन एक एक चीज एक एक सर्साइज में बता करके अपने चैनल पर अपलोड कर दिया हूं अगर आप पहली बार मेरा वीडियो देख रहे हैं तो आप से मैं या निवेजन करना चाहूंगा कि आप इस वीडियो के डिस्क्रिपिशन बॉक्स में जाए और इसके प आप वहां से देख सकते हैं तो इस्टुडेंट्स आज का जो हमारा चेप्टर है और इंडियन म्यूजिक की स्टोरीज एंड एनकडोट्स इसको लिखने वाले और श्री निवासन हैं इनका जीवन काल 1869 से 1945 तक रहा है इस्टुडेंट्स यहा जो चेप्टर है यह चेप लिखती है जो की हमारे हिर्दय की गहराईयों से निकलते हैं और यह किसी की आग्यां आदेश अथवा किसी के दवाव के कारण नहीं किया जा सकता है किसी अब्दुत कलाकिल्ट के निर्माड के पीछे एक आध्यात्मिक सक्ति होती है कलाकार जो किसी अनुकम रखना के नि हराईयों से करता है तब एक खला का निर्मार होता है और हम उसे देख करके आनंदित होते हैं खुस होते हैं और जो है आश्चर सकीत भी होते हैं तो इस्टुएंट्स बहुत इंपॉर्टेंट और इंट्रेस्टिंग एरलेशन है आप मेरे साथ इस वीडियो के अंततक बने है यें बहुत मज़ा आने वाला है और आपको में अवाद्ध करता हुं कि इसकी एक एक स्टुरी जो भी है पारागराफ जो भी इसके हैं जोली से वर्च हैं सेंटेंचेलं को मैं आपको एक्सपलेंग करके सम्झाने वाला हुं तो गाईस आईए स्टार्ट करते हैं इंडियन म्यूजिक इस ब्रीमिंग विद इस्टोरीज एंड अनक्डोट्स देखे गाईस लेका काता है तो हिस्ट्री इतिहास आफ इंडियन भारती म्यूजिक संगीत का इस ब्रीमिंग विद का मतलब होगा ओत प्रोत है पूल रूप से भरा हुआ है किस से भरा हुआ है विद इस्टोरीज कहानियों से और अनक्डोट्स का मतलब होता है छोटी कहानियां अंतर कथाएं साटी स्टोरीज का सकते हैं साटी स्टोरीज से भरा हुआ है अर्थात भार्थी संगीत का इतिहास कहानियों तथा अंतर कथाओं से ओत प्रोत रहा है से भरा हुआ रहा है Why the very origin of music origin means होता है स्रोत और music संगीत का कता है संगीत का जो स्रोत है and other fine arts और जो अन्य ललित कलाओं है फाइन ललित कला होगा Is in itself a story यह स्वय में अपने आप में एक कहानी है अर्थात कहने का दात्परिया है कि संगीत अन्य ललित कलाओं की उत्पत्ति भी अपने आप में एक कहानी है दग क्रियेटर ब्रह्मा निर्माता ब्रह्मा ने हिंदु धर्म के एकॉर्डिंग इस संसार का इस स्रिष्ट का निर्मान करने वाले ब्रह्मा है made this universe ने इस ब्रह्मान को बनाया universe मीं सोगा ब्रह्मान made means बनाया subject no helping or man works again from past and definite tense है और क्या बनाये he created उन्होंने बनाया उन्होंने निर्मान किया उन्होंने रचना किया of a variety of wonderfully beautiful and enchanting things guys enchanting means होता है मंत्र मुग्द wonderfully आश्चरजनक अदभूद भरा है कि उन्होंने बिभिन प्रकार की आश्चरजनक रूप से सुन्दर एवं मंत्र मुग्द करने वाली चीजों का निर्मार किया ब्रह्मा ने ऐसी चीजों को बनाया जिन चीजों को हम देख करके आश्चर होते हैं आश्चरजकीत होते हैं मंत्र मुग्द होते हैं ऐसी ऐसी चीजों को बनाया आगे बता रहा है क्या क्या बनाए है ही वह क्रियेटेड बनाए निर्माण कि ये रचे दव मेजेस्टिंग माउंटें रेंजेज मेजेस्टिक सांदार सांदार परवती श्रिंखलाओं को बनाए दथांडरिंग वाटर बाल्स वाटर फाल्स मेंस कोता है ज्घर्णा 225 में गरर जते हुए बता रहा है कि गरस्टे में ज्घर्णों को बनाए अर्थात सीधे सव्दों मङं आप कर सकते हैं कि गरेंजते हुए जल्व प्रपाटों को बनाए और दजाइन विसाल बहुत बड़े फडिश ट्रीज जंगली पेणों को बनाए और दा कलरफुल पिकॉक्स रंग विरंग मोरों को बनाए और दा एक्सजित बहतरीन खुबसूरत फ्लावर्स फूलों को बनाए A field is creation, creation means रतना यह सब past and definite tense में लिखा है Subject, no helping or manual or second form past and definite tense का लाता है students उन्होंने अपने रचना को भर दिया With beauty, सुन्दरता से, charm, आकर्षन से and splendor Sun से, बयभौ से, सांदार या बयभौपूर तरीके से उन्होंने अपने रचना को भायपता से भर दिया लेकिन इतना कुछ करने के बाद, इतना सुन्दर सुन्दर चीजों को बनाने के बाद भी ब्रह्मा उदास थे, बच ही वा सेड, लेकिन वह उदास थे, वह दुखित थे His consorts, consorts का तात पर यहां पतिनी से है Consorts उनकी पतनी सरसती, ब्रह्मा की पतनी सरसती जी है उनकी पतनी सरसती आउस्कड ही मुन से पूछी The reason for his sadness उनके उदासी का कारण पूछा करा है कि ब्रह्मा ने आलिसान परवस सिंखलाओं को गरशते हुए जल परपातों को बिसाल बन बिरिक छोयम चंचल हिरन रंग विरंगे मोर्त था आते हैं तो खुब सूरत फूलों की रचना किये इतना ही नहीं ब्रह्मा ने अपनी रचना अर्थाज जो कुछ बनाया उसको सुंदर्ता आकरसन और भगबता से भर दिया लेकिन इतना कुछ करने के बाद भी वे बहुत उदास थे तब उनकी पतनी ने ब्रह्मा को उदास देख करके उनकी उदासी का कारण पूछी कि क्या कारण है कि आप इतने उदास हैं कौन सी आप को चीज परिसान कर रही है आप हमें भी बताएं ताकि मैं भी आपके उदासी का कारण जान सकूँ इस्टुडेंट्स आप अपने पास बुक्स लेक करके अगर बैठते हैं तो आप और बेठर ढंक से समझ में आएगा गाइस यदि अभी तक आपने मेरे चनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मैं आपसे निविधन करूँगा कि आप मेरे चनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें क्योंकि मैं प्रतेक दिन वीडियो अप्लोड करता हूँ और आपके स्टलेबस के अकार्डिंग वीडियो में अप्लोड करता हूँ आप मेरे चैनल के अपले लिस्ट में जाकर के देख सकते हैं कि मैंने कौन कौन से वीडियो को बनाया है जो इंपोर्टेंट्स हैं उनको भी मैंने बनाया है कितना आसान और सरल सब्दों में मैंने आपको समझाने का प्रयास किया है तो इस्टुडेंट्स मेरे चैनल पर High School Intermediate के सभी वीडियोज मौझूद है आपको कहीं और किसी और चैनल पर जाने की जरूरत नहीं है आप यहाँ बने रहे एक एक चीज को आप देखिए जहां समझ में नो आए आप कमेंट बॉक्स में लिखिए मैं बारे घंडे के अंदर उस टॉपिक पर वीडियो बना करके अपलोड कर दूँगा जैका इस्टुडेंट्स आगे बढ़ते हैं ब्रह्मा सेज्ट ब्रह्मा ने कहा यह जो भी लिखा है सब पास्ट एंड एपनी टेंस में है सेखा इसका पाचान होता है सब्जेक्ट के बास इधे वर्ब की सेकेंड फार्मव सब्जेक्ट लोहर्पिमजान का सब्रह्मा ने कहा इसी मैंने है मैंने रचना किया है आल इस वंडर इन सभी आश्यर जनक चार्म आकर्शक और सौड बिखेर दिया है ब्यूटी सुंदर्ता एवरीवेर हर जगह ब्रह्मा जी ने कहा यह सत्त है कि मैंने इन अदभूत अम मोहक चीजों की रचना की है तथा चारों और सुंदर्ता को बिखेर दिया है लेकिन इसका क्या उपयोग है इसका क्या फाइदा है इसे से क्या लाव होने वाला है माई चिल्डरेन जो मेरे बच्चे हैं जो मेरे संतान है दा हिूमन सोल्स जो मानवी आत्माय है simply pass them by इनको नजर अंदाज कर देते हैं इनके पास से गुजर जाते हैं इतना ही नहीं they do not seem to be sensitive to the beauty around sensitive संवेदन सील होना ये जो मानवी आत्माय है ये अपने चारों तरफ हैली हुई सुंदर्ताओं को देख करके जो है जो भी चीज़े हैं वे सवेदन सील नहीं दिखाई देते हैं वे इनमें कोई interest ही नहीं लेते हैं मैंने उनके लिए इतनी सुंदर सुंदर चीज़ों को बनाया हुआ है आगे ब्रमा करते हैं it seems ऐसा लगता है जो भी मैंने परिश्रम किया हुआ है जो भी मैं उनके लिए बनाया हुँ यह सारी चीज़ें सब की सब ब्यर्थ हैं सारी चीज़ें उनके लिए बेकार हैं this creation seems to be purposeless यह जो रचना है यह जो मैंने श्रिष्टी किया है यह उद्देश हीन दिखाई देती है क्योंकि मेरा जो बनाने का मकसद था मैं जो सोच समझ करके बनाया था वह मेरा मकसद वह उद्देश मेरा पूड नहीं हो रहा है मैं धर्थी के इंसानों के लिए यहां मानवी आत्माओं के लिए इन सुन्दर चीजों का निर्मान किया था इतने अच्छे चीजों को बनाया था बट जब वह देखते हैं तो देखतर के इन्हें नजर आंदाज कर देते हैं इनमें वे लोग किसी इंट्रेस्ट को लेते ही नहीं है आगे देखिए नेक्स्ट परगराप स्वरसती अंडर इस्टूज इस फिलिंग्स स्वरसती उनकी भावनाओं को समझ गई अंड टोल्ड ही और उनसे कहीं वेल ठीक है लेट में दो मायगां काम में आप हात बताने दें मुझे भी इसमें हिस्षतेदारी लेने दें मुझे भी अपना योगदान देनी दूझ आ You have created all this beauty, you have created, आपने बनाया है, आपने निर्मार किया है, all this beauty, इन सभी सुन्दरताओं का, इन सभी सुन्दर चीजों का, and splendor, इन वैभों का, इन सुन्दर चीजों का, I have created in our children. The power to respond, power to respond, प्रतिकिरिया करने की छमता, मैं अपने बच्चों के अंदर, इन जो मानवी लोग हैं, इन के अंदर, मैं प्रतिकिरिया करने की छमता पैदा करूंगी, to appreciate प्रसंसा करने की छमता पैदा करूंगी, and be uplifted by them, और उनसे प्रेरित होकर मुचा उठने की छमता पैदा करूंगी, इतनी काम को आप मुझे करने दें, हो सकता है, कि इससे जो ये लोग हैं, इनके उपर कोई अशर जरूर पड़ेगा, इस्टुडेंट्स, आगे देखिए, फिर क्या होता है, करती हैं, कि, I shall give them music, मैं उन्हें संगीत दूँगी, and other arts और अनरचनाव को दूँगी, which will draw out from deep within them the capacity to respond to the majestic splendor and exquisite charm, and wonders beauty of all creations, जेखें क्या करती हैं, करती हैं, कि मैं उन्हें संगीत तथा अनललित कलाओं को दूँगी, जो उनके अंदर इन रचनाओं की सांदार भौबता, एवं असीम और करसन तथा अदभूत सांदार के प्रती, अपनी प्रतिकिरिया करने की छंता परदान करेंगे, उन लोगों के अंदर मैं ऐसी चीजों को दूँगी, ऐसी चीजों को अवर्जिन करूँगी, कि ये लोग, जो मानवी लोग है, जो मानव है इस धर्थी के, वो आपके बनाए हुए चीजों में इंट्रेस लेंगे, उसकी प्रतिकिरिया करेंगे, देखिए गाईज, आगे क्या होता है, लिखा है, कि तब ग्रेट म्यूज, तब महानश्वर समाग्री देवी, अर्थात ज्यान की देवी, अर्थात स्वर्शती ने, गेव दी अस हमें म्यूजिक संगीत, एंड अधर फाइन आर्स और अन ललित कलाओं को दी, इन्द होपी सासा से देट की, थुरूदे मून से, मैन उड अंडरिस्टेंड सम्थिंग आप डिवाइन, इन ही मैनिफिस्टेशन में सोगा रचना, करा है, कि तब महानश्वर समाग्री देवी सर्शती ने हमें संगीत एंड ललित कलाओं, इस आसा के साथ दिन की, मनुष इनके द्वारा अपनी अभिव्यक्ति में देवी अंस को समझने लगेगा, इनमें देवी चीजों को वह पाएगा, और इस ट्रेंज इस्टोरी एक अजीब एक बिल्कुल एक बिचित्र कहानी है, एस हाँ, बट इट है जब ग्रेट मोरल, लेकिन इस कहानी में एक नयतिक सिक्षा, एक नयतिक सीखरी मिलती है, इस्टोरेंट्स अब तक आपने जो पढ़ा, उसका मैं आपको एक मोटी मोटा समरी बता दूँ, कि ब्रह्मान का जब निर्माड हुआ, ब्रह्मा ने अपने समझ केंसार जब सुन्दर चीजों का निर्माड कर दिया, सुन्दर जरने बनाए, मोर बनाए, बड़े बड़े ब्रिक्स बनाए, सुन्दर परवत बनाए, सुन्दर सुन्दर फूलों को बनाए, न जाने क्या क्या उन्होंने बना दिया और बनाने के बाद वो उधास हो ग Franc, क्योंकि वह यह सूच करके बनाये थे, कि जिन चीजों का मैंने निर्मार किया हूं, जब इन चीजों को धरत के लोग मानो इसे देखेंगे तो इसकी प्रसंसा करेंगे वे आश्चर्चकित होंगे बच उन्होंने कोई परत्किर्या ही नहीं दिया इस वज़ा से ब्रह्मा बहुत उदास्थ है उनकी उदासी को देखकर के स्वर्षती उनके इस कारण को पूछी और उन्होंने अपने इ प्रचना किया था उसका कोई मतलब उसकोई उदेश नहीं रहा उन्हा सरसती ने कहीं कि मुझे भी थोड़ा सा इस काम में हिस्सा लेने दीजिए हाथ बटाने दीजिए और उन्होंने सरसती ने धर्ती के लोगों को संगीत और ललित कलाये दी और ताकि इसके माधम से जो लोग हैं वह ब्रह्मा के द्वारा बनाएगे चीजों में आनंद ले सकें उसके लिए उसके उपर प्रतिकिरिया कर सकें